So hello friends, welcome back to our brand new video. तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ VI का एक नया apn सेटिंग। ये सेटिंग को आपका फोन में आप अप्लाई कर लोगे तो आपका जो VI का internet चल रहा है उससे बेटर आपका internet चलना शुरू हो जाएगा। ये है इस महीने का एकदम LATEST apn सेटिंग, ठीक है। तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और जो जो सेटिंग मैं इस वीडियो पर आप लोगों को बताने वाला हूँ सारा सेटिंग आपका फोन में भी आपको अप्लाई कर लेना है। उसके बाद आपका जो internet स्पीड है भाई, आप खुद चेक करके मुझे बोलना कमेंट में क्या आपका internet स्पीड अभी कितना पहले से बढ़ गया है। और फ्रेंड्स उसके लिए आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा एंड तक देखना है। स्टेप बाय स्टेप जो जो मैं सेटिंग बताने वाला हूँ सारा सेटिंग आपको फोन में सिर्फ कर लेना है। और फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारा चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह का हेल्पफुल वीडियोस हमेशा डालता रहता हूं। तो फ्रेंड्स चलो बिना टाइम वेस्ट करके इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपका VI का apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल को मेन सेटिंग पे जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पर VI का सिम को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों नीचे ना आपको एक्सेस पॉइंट नेम करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसमें क्लिक करो, आपको apn पे लेके आ जाएगा। apn पे आने के बाद दोस्तों राइट पे देखो ट्रिपल डॉट एक ऑप्शन है, उसमें क्लिक करके रीसेट apn का ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपका apn रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद दोस्तों ऊपर देखो प्लस आइकन है, उसमें क्लिक करो। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक फॉर्म दे देगा, जो मेरा वीडियो देख के आपका फोन में भी आपको सेम टू सेम एकदम डाल लेना है। जो जो फॉर्म यहाँ पर मैं फिलअप कर रहा हूँ आपको भी सेम टू सेम आपका फोन में भी फिलअप कर लेना है। उसके बाद ही आपका internet का स्पीड बढ़ने वाला है। तो फिर दोस्तों चलो जल्दी इस फॉर्म को फिलअप कर लेते हैं। सबसे पहले जो यहाँ पर नेम ऑप्शन दिख रहा है इसमें आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिख लेना है ultra space bot space A I space five G. सारा लेटर का पहला लेटर यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। लिखने के बाद दोस्तों उसका नीचे आपको apn करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वहां पर आपको क्लिक करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लिख लेना है स्मॉल लेटर पे VI, ठीक है, स्मॉल लेटर पे लिख लेना है। लिखने के बाद दोस्तों उसका नीचे आपको प्रॉक्सी करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये नॉट सेट रहेगा। उसका नीचे पोर्ट देखने को मिल जाएगा, ये भी नॉट सेट रहेगा। आपको डायरेक्ट यूजर नेम के ऊपर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लिखना है U B A I two three five G. यहाँ पर सारा लेटर स्मॉल लेटर पे होगा और लास्ट जो जी होगा ये कैपिटल लेटर पे लिखना होगा। लिखने के बाद दोस्तों उसका नीचे है पासवर्ड, ये नॉट सेट रहेगा।
आपको डायरेक्ट सर्वर के ऊपर क्लिक करना है और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लिख लेना है www.google.com। यहाँ पर फ्रेंड्स गूगल का जी सिर्फ कैपिटल लेटर पे होगा, बाकी सब यहाँ पर स्मॉल लेटर पे होगा और एक साथ होगा। लिखने के बाद दोस्तों उसका नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा M M S C A not set रहेगा। उसका नीचे है M M S proxy A भी नॉट सेट रहेगा। उसका नीचे है M M S port A भी नॉट सेट रहेगा। उसका नीचे है M C C and M N C. इनमें से कोई भी ऑप्शन को आपको छेड़छाड़ नहीं करना है, आपको डायरेक्ट ऑथेंटिकेशन टाइप पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, वो है फोर्थ नंबर का ऑप्शन PAP और CHAP। यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर देना है। देने के बाद दोस्तों उसके नीचे आपको APN टाइप करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करो और यहाँ पर आपको लिखना है default D E F A U L T comma S U P L लिख लेना है। तो ये लिखने के बाद दोस्तों उसके नीचे आपको APN प्रोटोकॉल करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके आपको I P V V four oblique I P V V six को सिलेक्ट कर लेना है। उसके नीचे है APN रोमिंग प्रोटोकॉल, यहाँ पर भी आपको I P V V four oblique I P V V six को सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स इतना सा करने के बाद आप जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है वो है BRR। नीचे देखो फ्रेंड आपको एक BRR का ऑप्शन दिख रहा है, उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो पहले जो एक ऑप्शन पे टिक दिख रहा है नॉट स्पेसिफाइड, सबसे पहले इसको अनटिक करना है। अनटिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करने होगा, जैसे कि LTO को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना है और आपको नीचे चले जाना है। एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नीचे E V D O zero, इसको सिलेक्ट कर लेना है। इतना सा सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अगर आपका APN सेव नहीं हो रहा तो आपको सिर्फ LTO को सिलेक्ट करना है। रुको फ्रेंड्स अभी तक वीडियो खत्म नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको एक बार बैक आ जाना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा MVNO टाइप करके, यहाँ पर क्लिक करके आपको नन पे सेट कर लेना है। नन पे सेट करने के बाद दोस्तों ये APN को आपको फोन में सेव कर लेना है। उसके लिए फ्रेंड्स ऊपर देखो राइट पे राइट बटन दिख रहा है, उसमें क्लिक करो, आपका फोन में ये न्यू APN सेव हो जाएगा। आप क्या करना है, आप फ्रेंड्स अभी जो न्यू APN आपने आपका फोन में क्रिएट किया इसको आपको फोन में पहले सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको फोन को एक बार रिस्टार्ट करना है। उसके बाद आप जब internet चलाओगे देखना फ्रेंड, तब आपका फोन का जो internet चल रहा था पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, एकदम बढ़ जाएगा ही। तो फ्रेंड्स आपका internet स्पीड कितना दे रहा है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको इस वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक कर लेना। इस और फ्रेंड्स इस तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए आप हमारा चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगला नया वीडियो लेके। जय हिंद।